अब खबर फरीदाबाद से, जब फरीदाबाद एनआईटी से कांग्रेस के उम्मीदवार नीरज शर्मा का बड़ा बयान सामने आया है। चुनावों में जीत पर वोट के बदले नौकरी की बात उनकी तरफ से कही गई है। कांग्रेस के आने पर दो लाख नौकरी का वादा ये कहा है। जीता जिता के भेज दो तो दो हजार नौकरियों का वोट मिलेगा। मेरिट की बात हमें समझ नहीं आती, ये उनकी तरफ से कहा गया। पचास वोट पर एक नौकरी की सिफारिश का वादा भी किया है। तो फरीदाबाद एनआईटी से कांग्रेस के उम्मीदवार है नीरज, और नीरज शर्मा की तरफ से ये बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि चुनावों में जीत पर वोट के बदले नौकरी की बात कही है। कांग्रेस के आने पर दो लाख नौकरी का वादा किया गया है। जिता के भेज दो तो दो हजार नौकरियों का वोट मिलेगा, ये कहा है उन्होंने। मेरिट की बात हमें समझ नहीं आती। पचास वोट पर एक नौकरी की सिफारिश का वादा नीरज शर्मा की ओर से कहा गया कि जिस गांव से जितने वोट उतनी ज्यादा नौकरियां मिलेंगी। ये फरीदाबाद से एनआईटी से कांग्रेस के जो उम्मीदवार हैं नीरज शर्मा, उन्होंने ये बड़ी बात कही है, बड़ा बयान दिया है।
की आज्ञा ले ली। हुड्डा साहब ने नौकरी देनी दो लाख, यू मेरिट हमारे इलाके समझ आना रही। जिता के भेज दो, दो हजार का कोटा मिलेगा और मैं इनकी पचास वोट पे एक नौकरी की सिफारिश है। और जा काम तो जितना ज्यादा डब्बा भरेगा वह काम की उतनी ज्यादा ही नौकरी लगेंगे। यू मेरो फैसलो ना है, यू समन को फैसलो कल को मेरे ऊपर थोप दो कि, कि जाते कोई दस बीस पचास वोट आमे।
और वहीं देखिए, कार्यवाहक मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने वीडियो शेयर किया है। कांग्रेस उम्मीदवार के वीडियो को एक्स पर पोस्ट किया है कार्यवाहक मुख्यमंत्री ने, और वीडियो शेयर कर कांग्रेस पार्टी पर तंज कसा है। वो लिखते हैं कि हुड्डा की नीयत और कांग्रेस के असली चाल चरित्र का प्रचार हो रहा है। कांग्रेस का पहला वादा नौकरी, फिर पर्ची खर्ची पर बांटेंगे। तो ये जो वीडियो हमने आपको दिखाया कांग्रेस के उम्मीदवार नीरज शर्मा का, ये दरअसल वीडियो कार्यवाहक मुख्यमंत्री की ओर से सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट किया गया और उन्होंने तंज भी कसा कांग्रेस पार्टी पर। वो लिखते हैं कि हुड्डा की नीयत और कांग्रेस के असली चाल चरित्र का प्रचार, कांग्रेस का पहला वादा नौकरी फिर पर्ची खर्ची पर बांटेंगे। ये कार्यवाहक मुख्यमंत्री ने, देखिए आपको पोस्ट हम दिखा रहे हैं, उसमें उन्होंने तंज भी कसा है और ये जो बात है वो लिखी है।
इस खबर पर हमारे साथ जुड़ गए हैं दीपक गौतम। दीपक, आज कांग्रेस पार्टी की ओर से देखिए गारंटी पत्र यानी कि जो उनका घोषणा पत्र है वो जारी होने वाला है, लेकिन उससे पहले एक वीडियो सामने आता है खुद कांग्रेस के उम्मीदवार नीरज शर्मा का ही। वो ये कहते हैं साफ तौर पर कि अगर आप वोट दोगे तो हम आपको नौकरियां देंगे।
देखिए, बिल्कुल नीरज शर्मा ने जो बॉल है ये अपनी ही बाउंड्री बॉल कर ली है एक तरह से। आप इसको इस तरीके से समझ सकते हैं कि कोशिश नीरज शर्मा ने तो की थी इस बात की कि मतदाताओं को अपने पक्ष में लुभाया जाए, लेकिन बैठे-बैठे भारतीय जनता पार्टी को एक बड़ा मुद्दा दे दिया है। नीरज शर्मा साफ तौर पर कह रहे हैं कि कोटा सिस्टम लागू होगा। वो कह रहे हैं कि अगर दो लाख नौकरियां लगनी हैं haryana में, जैसा कि पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा कहते हैं, तो इसमें से दो हज़ार का कोटा उनका भी होगा। साफ तौर पर कह रहे हैं कि पाँच सौ वोट अगर दिलाओगे तो नौकरी के लिए सिफारिश करूंगा। जितने ज़्यादा वोट आप दिलाओगे, जितने ज़्यादा डब्बे में वोट भरेंगे, ईवीएम में जितने बटन दबाओगे, उतने ज़्यादा इलाके के लिए नौकरियां होंगी। और ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है, क्योंकि तमाम बातें पिछले दस सालों के दौरान हमने देखा कि भारतीय जनता पार्टी एक बात का प्रचार प्रसार बहुत ज़बरदस्त तरीके से करती नजर आई कि बिना पर्ची बिना खर्ची। हम तमाम ऐसे लोगों से मिले जिन्होंने कोई सिफारिश कहीं नहीं लगाई थी, जो इस बात को कहते थे कि आ, मैंने किसी तरह का कोई पैसा किसी को नहीं दिया, किसी तरह का कोई कोटा नहीं था, और उसके बावजूद मेरिट के आधार पर भर्ती हुई और भारतीय जनता पार्टी इस बात को प्रचारित करती नजर आई। तमाम ऐसे लोगों से हम मिले और वो इस बात को लेकर भारतीय जनता पार्टी की तारीफ करते थे। भारतीय जनता पार्टी जब भी बात करती थी तो वो इस बात को लेकर कांग्रेस पर निशाना साधती थी कि कांग्रेस के समय पर कोटा सिस्टम चला करता था, किसी विधायक के कहने से नौकरी लगती थी, किसी मंत्री के कहने से नौकरी लगती थी, और जो योग्य उम्मीदवार हैं उन लोगों को नौकरियां नहीं मिल पाती थी। और इस बात को लेकर लगातार बीजेपी हमलावर थी। और अब हुआ क्या है, अब हुआ यह है कि कांग्रेस ने बैठे बैठे, कांग्रेस के विधायक हैं नीरज शर्मा, एनआईटी के विधायक हैं, इन्होंने बैठे बैठे मुद्दा एक बीजेपी को दे दिया है। और चुनाव के दौर में ये मुद्दा अपने आप में बड़ा हो जाता है कि क्या ऐसी स्थिति आ गई है, क्या ऐसी स्थिति दोबारा इस प्रदेश में लोग चाहेंगे जहां जो योग्य उम्मीदवार हैं उनको नौकरी ना मिले, जो योग्य उम्मीदवार हैं वो काम ना कर पाएँ, नौकरी किसे मिलेगी? अब जो नीरज शर्मा कह रहे हैं, नीरज शर्मा कह रहे हैं कि नौकरी सिर्फ उसे मिलेगी जो नेताओं का पसंदीदा होगा। वो कह रहे हैं कि ये नौकरी उसको मिलेगी जो वोट दिलवाएगा। वो कह रहे हैं कि तमाम जो नौकरियां होंगी वो नेताओं के हाथ में होंगी, वो जिसे चाहेंगे उसको दिला पाएंगे। और ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। और प्रदेश के जो युवा हैं, प्रदेश के जो तमाम लोग हैं, वो भी इस बात को सोचने पर इस बयान के बाद मजबूर हैं कि आखिर ऐसा कैसे कोई एक नेता कह सकता है। एक पार्टी का प्रतिनिधित्व जो नेता करता है, एक विधायक जो है, वो विधायक अगर इस तरीके की बातें करता है कि नौकरियां कोटे सिस्टम से मिलेंगी, तो ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है। और भारतीय जनता पार्टी ने भी इस बयान को लपकने में देर नहीं लगाई है, चूंकि ये बयान बहुत बड़ा हो जाता है, ऐसी स्थिति में बड़ा हो जाता है जब तमाम प्रदेश भर में इस तरह की बातें हो रही हैं कि जो प्रदेश के तमाम युवाओं को मेरिट के आधार पर नौकरियां मिली हैं। और जब इस तरह का बयान आता है तो ये चिंता का विषय ज़रूर है कि इसका मतलब ये कि आने वाला समय अगर सरकार इनकी आती है तो कोटा सिस्टम रहेगा। ये नीरज शर्मा कह रहे हैं, ये हम नहीं कह रहे, ये नीरज शर्मा कह रहे हैं कि अगर सरकार आती है और मुझे जिता के भेजते हो तो उसमें मेरा कोटा रहेगा। भारतीय जनता पार्टी ने भी इस पर पलटवार किया है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि कांग्रेस के जो कांग्रेस का जो चरित्र है, जो चाल है, उसका चेहरा, असल चेहरा सामने आ गया है कि किस तरह से वो प्रदेश के जो युवा हैं उनके साथ खेल करते हैं, किस तरह से प्रदेश के जो योग्य उम्मीदवार हैं उनके साथ खेल करते हैं। और बिल्कुल ये निशाना साधना बनता है भारतीय जनता पार्टी का, जब उनका एक नेता, कांग्रेस का एक नेता इस तरह के बयान देता है तो ये बयान वास्तव में चिंता का विषय है और ये बहुत सोचने की वजह है। जी
पार्टी जो कि एक बड़ी पार्टी है और बड़ी पार्टी की तरफ से उनके उम्मीदवार और विधायक भी ये बड़ी बात कहते हैं। हालांकि कांग्रेस पार्टी पहले से ही बैकफुट पर है आरक्षण वाले बयान को लेकर जो कि राहुल गांधी की तरफ से दिया गया था। लगातार बीजेपी घेर रही है उस मामले को लेकर भी, और अब एक उम्मीदवार की तरफ से ये बयान आता है कि मेरिट की बात हमें समझ नहीं आती है, पचास वोट पर एक नौकरी की सिफारिश का वादा पक्का है और जिस गांव से जितने वोट आएंगे उतनी ज्यादा नौकरियां मिलेंगी।
देखिए, आमतौर पर हम देखते क्या हैं, आमतौर पर हम ये देखते हैं कि जब चुनावी दौर होता है तो नेता अपने पक्ष में वोट डलवाने के लिए तमाम तरीके के वादे करता है, तमाम तरीके की चीज़ें करता है। लेकिन भारत कांग्रेस के जो विधायक हैं नीरज शर्मा, इनका ये बयान इस समय महत्वपूर्ण क्यों हो जाता है? इनका ये बयान इस समय इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है कि पिछले दस साल से भारतीय जनता पार्टी इस बात को लगातार उठाती रही, भारतीय जनता पार्टी इस बात को लगातार कहती रही कि पिछली जो सरकारें होती थी उस सरकार में नौकरियाँ योग्यता के आधार पर नहीं मिलती थी, नौकरियाँ सिफारिश के आधार पर मिलती थी, नौकरी पैसे के आधार पर मिलती थी, नौकरियां जो योग्य उम्मीदवार हैं उनको नहीं मिलती थी।
हम्म।
और भारतीय जनता पार्टी लगातार इस मुद्दे को उठाती रही। हमने लगातार देखा कि तमाम जो जिक्र होता है, जब आप भारतीय जनता पार्टी के पिछले दस साल की उपलब्धियों की बात करते हैं तो उसमें जिक्र सबसे बड़ा क्या होता है, उसमें जिक्र इस बात का होता है कि उन्होंने बिना पर्ची बिना खर्ची नौकरियां दी हैं, युवाओं को नौकरियां दी हैं। और चूंकि युवाओं को नौकरियां दी हैं तो ऐसी स्थिति में युवा भी उनकी तरफ आकर्षित नजर आते हैं। जैसा कि मैंने कहा कि तमाम ऐसे लोगों से हम मिले कि जो कहते हैं कि हमने किसी से बात नहीं की, हमने टेस्ट दिया और टेस्ट में हमारा नंबर आया, इंटरव्यू दिया, हमारे नंबर आया और हम किसी को नहीं जानते थे, हमने किसी को पैसा नहीं दिया है। तो भारतीय जनता पार्टी जिस आरोप के तहत कांग्रेस को घेर रही थी पिछले दस साल से, उसी तरीके का उसको स्वीकार एक तरह से नीरज शर्मा ने किया है। अपने आप जिसे कहते हैं सेल्फ गोल किया है नीरज शर्मा ने। नीरज शर्मा अपने समर्थकों के बीच में थे, समर्थकों को वोट डालने की अपील कर रहे थे और अपील करते करते कहीं ना कहीं वो जिस बात को कह गए हैं, वो बयान जो उन्होंने साफ तौर पर कहा है, ऐसा नहीं है कि जुबान फिसली है, वो साफ तौर पर कहते नजर आते हैं इस बात को कि कोटा सिस्टम होगा, दो लाख नौकरियां होंगी तो इतनी नौकरियां यहां मिलेंगी, इतने वोट दोगे तो इतना इसकी सिफारिश होगी, अगर वोट ज्यादा दोगे तो दूसरी तरह से सिफारिश होगी। तमाम तरीके की बातें कहते नजर आते हैं। इसका मतलब साफ तौर पर यह कि नीरज शर्मा ने यह बता दिया है कि अगर सरकार आती है तो युवाओं को योग्यता के आधार पर नौकरियां नहीं मिलने वाली हैं, उन्हें क्या करना है? उन्हें करना यह है कि उन्हें जो संबंधित विधायक है, संबंधित मंत्री है, उसके घरों के चक्कर लगाने हैं, उसकी गुड बुक में आना है और अगर उसकी गुड बुक में वो जो उम्मीदवार है वो आ जाता है तो ऐसी स्थिति में उसकी नौकरी मिलनी तय है। अब जो काबिल उम्मीदवार हैं वो क्या करें? काबिल उम्मीदवार इस बयान को सुनने के बाद अपना सर पकड़ रहे हैं और वो ये सोच रहे हैं कि अगर वास्तव में ये सरकार आती है तो ऐसी स्थिति में वो क्या करेंगे, क्योंकि वो तो गिर जाएंगे एक तरह से, क्योंकि काबिल उम्मीदवार पढ़ाई पर ध्यान देंगे, काबिल उम्मीदवार प्रतियोगी परीक्षा जो है उनकी तैयारियों पर ध्यान देंगे, वो अगर नेताओं के चक्कर लगाएंगे तो फिर समझ नहीं आता है।
हम्म बिल्कुल
तो नीरज शर्मा का ये जो बयान है ये अपने आप में सेल्फ गोल की तरह है और ऐसी स्थिति में चुनावों को ये काफ़ी हद तक प्रभावित करता हुआ नजर आएगा, क्योंकि अब प्रदेश के युवा ये सोचने पर मजबूर होंगे कि इस बयान को किस तरीके से देखना चाहिए। और बड़ी बात यह है कि नीरज शर्मा ने खुद भारतीय जनता पार्टी जो आरोप पिछले दस सालों से लगा रही थी, लगातार बात ये हो रही थी, उस आरोप को खुद नीरज शर्मा ने स्वीकार किया है और साफ तौर पर कह दिया है कि कोटा सिस्टम चलने वाला है।
बिल्कुल।